हेई गाईज सबसे बड़ी और खुसी की ख़वर ये है कि नेट एक्जाम की डेट आ गई है फाइनली एक्जाम है आज से 25 दिन बाद यानि की 16th सेप्टेमबर से 25 सेप्टेमबर के बीच में एक्जाम हना है तो बचे हैं हमारे पास केवल और केवल 25 दिन तो इस 25 दिनों में हम कैसे पढ़ाई करें और क्या पढ़ाई करें इसी की बात करने वाले हैं हम इस वीडियो में सो फ्रेंट्स हमारे पास आज के बाद बचते हैं केवल 25 दिन अगर हम 16 September की डेट मान ले तो अब I hope कि आप पढ़ते रहे होंगे लेकिन अभी आपके पास जब केवल 25 दिन है तब आपको focus करने के जरूत है paper 1 पर साथी साथ subject के उन topics पर जो आपने अच्छे से पढ़ लिया है जो topics आप अच्छे से पढ़ चुके हैं आप उन पर एक बार बहतरीन focus करके उसे 100% complete कर ले thereafter बची हुई चीजे जो हैं उन पर भी आपको थोड़ा थोड़ा focus करना चाहिए अब 25 दिन का time आप कुछ इस तरह से divide करना चाहिए कि वो दो part में हो दो part में इसलिए कि एक part ऐसा हो जिसमें आप अभी तक के पढ़े हुए चीज को revise करें दूसरा वो हो जिसमें आप नए बचे हुए part जो भी तक नहीं पढ़ा है उसको वापस से नए सिरे से पढ़ लें आपको कम से कम 3-4 घंटे का समय चाहिए और लगभग इतना ही समय आपको देना चाहिए पढ़ने के लिए और कम से कम 2 घंटे का समय आपको देना चाहिए पेपर वन पर जो अभी तक पढ़ा है basically focus की units मैं आपको बता दू जहां से maximum questions आपके बनते हैं तो सबसे पहले आपको finish up करना है सुरू की चार units prose, poetry, drama और non-fiction means unit 1, drama unit 2, poetry unit 3, fiction and sort of story and unit 4, that is non-fiction prose thereafter आपको literary criticism, theory और cultural studies पर focus करना है इन में से जो चीज़ें आप पढ़ चुके हैं उसे revise करना है previous year paper solve करने हैं और सबसे जो जरूरी चीज़ है वो है practice set अभी आपको सबसे ज़्यादा जरूरत है practice set की आप practice जितना maximum करेंगे उतना ही आपके study को perfection मिलेगा so practice आपके लिए बहुत जरूरी है guys दूसरी चीज़ जो चीज़ें आपने बिल्कुल ना पढ़ी हूं उस पर आपको ध्यान कम देना है उस पर आप क्या करेंगे बहुत ध्यान नहीं देंगे जितना पढ़ा है उसको strong करना है और paper one पर सबसे ज़रा focus करना है और अभी मैं आपको एक जो भी कुछ दिन पहले मैंने announce किया था वो मैं फिर से आपको बता रहा हूं कि इस Sunday paper one में mathematics और reasoning की class मैं सब के लिए free कर रहा हूं जूम पर आप उसे join करने के लिए आप by Sunday evening हमें inform कर सकते हैं आप class को join करना चाहते हैं तो हम आपको उस दिन जब class होगी तब हम आपको उस class का link provide कर देंगे जिससे आप उस class को join कर ले mathematics reasoning एक बड़ा part और scoring part है जो कि लगभग 10 questions आपके cover करता है और 10 questions में से अगर आपका command इस पर है थोड़ा भी तो आप 10 में से 8 से 10 questions पूरे पूरे कर सकते हैं तो इसलिए मेरा ये suggestion है कि वहाँ पर दूसरा सबसे बड़ा part जब subject की बात करते हैं English की तो सबसे ज़्यादा questions जो वहाँ से पूछे जाते हैं वो सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं novel से यानि Unit 3 Unit 3 के बाद जो दूसरा बड़ा part है वो है Unit 1 drama और thereafter next पे आता है poetry और तब आता है non-fiction अब बाकी की तीन units की बात करें तो theories, cultural studies और literary criticism इन तो तीनों से लगभग equal बड़ा questions आते हैं और बाकी की जो बच्री हुई units है जो research है research से आपको मिलेंगे 2 से 3 questions English in India से मिलेंगे 2 से 3 questions और language से मिलेंगे 2 से 3 questions तो ये 3 units बहुत कम questions को cover करती है इसलिए मेरा suggestion है कि पहले इन पर focus ना करके सबसे पहले आप novel पर focus करें novel के बाद आपका focus होना जाए drama पर drama खतम करने के बाद आप poetry and thereafter non-fiction prose or literary theory, criticism और cultural studies I hope इस तरह से आप पढ़ करके 29 days हाँ एक चीज़ और जितना आपका syllabus है जितना आपने पढ़ रखा है revision के लिए आप उससे 29 parts में divide कर लें और उन 29 parts में divide करने के बाद आपका target होना चीए कि एक दिन में एक part आपको खतम ही करना है और इस तरह से 29 days में आपका पूरा revision हो जाएगा साथ ही साथ आप कुछ नई चीज़ें भी पढ़ लेंगे add on कर लेंगे और इससे आपको परिच्छा देने में मदद में लें आप हमसे अगर कोई मदद चाहते हैं तो आप comment box में लिख सकते हैं आपको वीडियो कैसा लगा आपको हमारे वीडियो कैसे कितनी मदद कर रहे हैं यह भी comment में लिखें चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें जिससे आपको आने वाले latest updates और latest news साथ ही साथ आपके study materials related जो भी वीडियो हैं जो लाइव स्ट्रीम साम को होती है 730 वो सारा कुछ आपको सबसे पहले मिल जा और कुछ भी मिसना हो आपके profession बहुत अच्छी चलती रहे और आप इस एक्जाम में निश्चित ही क्वालिफाई करें इस वीडियो में इतना ही मिलेंगे नए वीडियो में नमस्कार